Hello everyone, this is Vishal and welcome back to my channel. तो देखिए, हम लोग यहाँ पर एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे Reasoning का, Alphabetical Series। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसको हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से कवर करने वाले हैं। आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा अगर, तो ये लेक्चर कंप्लीट करने के बाद में आपका Alphabetical Series में कोई भी किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं होगा, I promise. बस आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, कंप्लीटली सारे लेक्चर्स अटेंड करने हैं। उसके बाद आप Alphabetical Series के सारे क्वेश्चंस इजीली कर पाओगे बिना कोई कंफ्यूजन के, ठीक है। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं, यहाँ पर हम आप सभी लोगों को पता है कि भाई टोटल हमारे पास 26 लेटर होते हैं, अल्फ़ाबेट में टोटल 26 लेटर होते हैं। इसमें आप लोगों को सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आपको Alphabetical Series बहुत अच्छी तरीके से कवर करनी है तो आपको जितने भी लेटर हैं, जितने भी लेटर हैं, ये सभी टोटल 26 लेटर हैं, उनकी आपको रैंकिंग पता होनी चाहिए। जितने भी आपके पास लेटर हैं टोटल आपको रैंकिंग पता होनी चाहिए। रैंकिंग का मतलब क्या है कि इनकी नंबरिंग पता होनी चाहिए कि भाई ए पहले पर आता है, फिर दो जो है वो बी, बी जो है वो दो पर आता है, सी तीन पर आता है, डी चार है, ई पाँच है। इस तरीके से आपको ये रैंकिंग पता होनी चाहिए। अगर आप इस रैंकिंग की बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर लेते हो, फिर उसके बाद में आप अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस भी करोगे। सबसे पहली चीज़ जो है Alphabetical Series में आगे बढ़ने से पहले आपको ये चीज़ बहुत अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए कि अगर आपसे पूछा जाए भैया टी क्या होता है, तो टी बराबर होता है ट्वेंटी, टी जो है वो ट्वेंटी पर होता है। ऐसे अगर आपसे पूछा जाए ई बताइए कितने पर होता है, तो ई होता है पांचवें नंबर पर। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई क्यू कितने पर होता है, तो वो होता है सेवनटीन पर। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई डब्ल्यू कितने पर होता है, तो वो होता है तेईस नंबर पर। तो ये चीज़ें आपको मुजवानी रटी होनी चाहिए, तभी आप जो है कुछ अच्छा इसमें कर पाओगे। अच्छा, ये रट कब जाएंगी, ये आपको चीज़ें कब रटेंगी, जब आप इसकी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे। कुछ ट्रिक्स हैं, कुछ फंडे जिनको बोल सकते हो, उनकी मदद से हम लोग स्टार्ट करेंगे इसको याद करना कि भाई नंबरिंग हम लोग कैसे याद रखें। फिर उसके बाद में प्रैक्टिस पर प्रैक्टिस जितनी आप करते जाओगे तो आप भी मेरी तरीके से जितने भी ये नंबर्स दे रखे हो उनको राइट से या लेफ्ट से किसी भी साइड से उनकी रैंकिंग बता सकते हो इजीली। जब ये चीज़ें आपकी हो जाएंगी, फिर उसके बाद में आपका क्वेश्चंस जो दस से पंद्रह सेकंड में सॉल्व होता था, वो क्वेश्चन आपका अब तीन से चार सेकंड में इजीली सॉल्व हो जाया करेगा। ये चीज़ आपको विशेष ध्यान रखनी है। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि भाई इनकी रैंकिंग को आप कैसे स्टार्टिंग में याद रखोगे, और फिर उसके बाद में जितनी आप प्रैक्टिस करोगे तो उसके बाद तो सभी चीज़ें आपकी जुबान पर हो जाएंगी। लेकिन स्टार्टिंग आपको कैसे करनी है, अगर आप इसमें कुछ भी नहीं जानते हो, भाई हमें कुछ नहीं पता, अगर अगर आपसे पूछ दिया जाए भाई एफ कितने नंबर पर है, तो हमको A B C D E F ऐसे गिनना पड़ता है। तो उसके लिए आपको ये सीखना पड़ेगा। छोटी सी ट्रिक है, स्टार्टिंग में आपको यहीं से स्टार्ट करना है, ठीक है। इसको हम ट्रिक बोल सकते हैं। स्टार्टिंग में आपको यहीं से स्टार्ट करना है, फिर उसके बाद में हम लोग जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे और सीखते चले जाएंगे। देखिए, आपको ये वर्ड याद रखना है, इजोटी, इजोती आपको याद रखना है, ठीक है। ई जो है वो पांचवें नंबर पर आता है, दस, पंद्रह और ये बीस और ये पच्चीस, भाई ये पाँच पाँच के गैप पर दे रखे हैं, पाँच पाँच के गैप पर ये नंबर आपके पास दे रखे हैं, बस आपको इतना याद रखना है।
और फिर उसके बाद में किसी भी नंबर का, भाई किसी भी नंबर का आपसे पूछा जाएगा तो आप इजीली बता सकते हो। जैसे आपसे पूछा जाएगा एफ, एफ बताइए कितने नंबर पर है, तो ऊपर देखोगे ई लिखा हुआ है पांचवें नंबर पर, ई के बाद में आता है एफ, यानी एफ जो है वो छह नंबर पर हो गया। अगर आपसे भाई पूछ दिया जाए कि भाई बताइए पी कितने नंबर पर है, पी कितने नंबर पर है, तो भाई आप कहोगे ओ जो है वो पंद्रह नंबर पर होता है, ओ के बाद आता है पी, तो पी आपका हो गया सोलह नंबर पर। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई डब्ल्यू बताइए, S T U V W, भाई टी के बाद में डब्ल्यू कितना आता है, तीन बार, भाई टी के बाद में टी, टी बीस हो गया, यू वी डब्ल्यू कितना हो गया, तेईस हो गया। अभी अगर आपको ये ट्रिक नहीं पता है तो आप क्या करोगे भाई, स्टार्टिंग से पूरा गिनोगे A B C D E F, पूरा स्टार्टिंग से ए बी सी डी आपको रटना पड़ेगा, पूरा आपको काउंट करना पड़ेगा। तो उसी चीज के लिए भाई यहां पर हमने क्या किया भाई, पांच पांच के अंतर पर आपको ये चीज याद रखनी है कि टी जो होता है वो ट्वेंटी पर होता है, इजोटी से आप इसको याद रख सकते हो। तो अब जो है आपको डब्ल्यू अगर निकालना है कि भाई डब्ल्यू की रैंकिंग क्या होगी, तो उसके लिए आपको पूरा ए बी सी डी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। टी ट्वेंटी होता है, टी के बाद से पढ़िए, T U V W, T U V W कितना हो गया, तेईस हो गया। इसी तरीके से अगर आपसे पूछा जाए भाई क्यू बताइए, क्यू कितना होता है, तो आप कहोगे सत्रह। कैसे भाई, ओ पंद्रह होता है, O P Q R, O P Q R, O पंद्रह हो गया, पी सोलह हो गया, क्यू जो है वो सत्रह हो गया। अगर आपसे पूछा जाए भाई डी कितना होता है, A B C D, D होता है चार, फिर उसके बाद में ई आता है पांच। तो कुल मिलाकर हमको अगर किसी भी नंबर का रैंकिंग पूछी जाए, सॉरी किसी भी लेटर की अगर रैंकिंग पूछी जाएगी, तो हमको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ इन्हीं पांच जो हमारे पास दे रखे हैं इजोटी, बस इसका आपको विशेष ध्यान रखना है और इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना। ये चीज अगर आप एक बार रट लेते हो, और इसमें रटने जैसा कुछ नहीं है, बस केवल पांच लेटर हैं और वो भी पांच पांच के डिफरेंस पर। ऐसा इसलिए हम बता रहे हैं कि आप इसको याद कर लीजिए, क्योंकि अभी आपको भाई स्टार्टिंग में पूरा जो अल्फ़ाबेट है वो नहीं पढ़ना पड़ेगा। आप जैसे कुछ भी दे रखा हो, जैसे एफ ई आपसे पूछा गया तो ई के बाद में एफ आता है, सीधा सीधा लिख सकते हो। फिर यहाँ पर ओ के बाद में पी आता है तो पी बराबर पंद्रह कर देंगे। तो जितनी जितनी आप प्रैक्टिस करते जाओगे फिर उसके बाद में ये चीज़ें आपकी रट जाएंगी, फिर आपको इसकी भी नीड नहीं पड़ेगी। ये जो आपका इजोटी लिखा हुआ है आपको इसकी भी नीड नहीं होगी, लेकिन अभी आपको इसी से काम चलाना है, ठीक है। अब आते हैं आगे। इतना कर लेने के बाद में फिर देखिए यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन किस तरीके से आता है। सबसे बेसिक जो क्वेश्चन है वो आपका इस तरीके से आता है कि आप लोगों को बताना है भाई राइट से तो हम लोग लिख सकते हैं, ये आप यहाँ पर देख सकते हो, ये नंबरिंग लिखी हुई है, ये यहाँ पर आपकी जो है वो नंबरिंग लिखी हुई है। सबसे पहला जो क्वेश्चन आपका अल्फाबेट में बनता है वो ये बनता है, ये जो हमने रैंकिंग लिखी हुई है यहाँ पर, ये किस साइड से लिखी हुई है, ये आपकी लिखी हुई है लेफ्ट से, लेफ्ट से।
सबसे पहले तो आपको राइट और लेफ्ट समझना है। राइट और लेफ्ट आपको सबसे पहले समझना है, उसको समझिए। देखिए यहाँ पर ये हमारा जो राइट हैंड है जिससे हम लिख रहे हैं, हमारा जो राइट हैंड है यानी हमारा साइड, उसको बोलेंगे राइट साइड। हमारा राइट हैंड मतलब राइट साइड, ये आपका हो गया इस साइड राइट साइड हो गया, और इस साइड आपका हो गया, जिस साइड में आपका लेफ्ट हैंड है उस साइड आपका लेफ्ट हैंड हो गया। यानी अगर हम लोग A B C D E F इसकी अगर बात करें टोटल जो है एक्स वाई जेड, तो अगर कहीं पर भी आपका लिखा हुआ है कि फ्रॉम लेफ्ट, इसका मतलब है इस साइड से, अगर कहीं पर लिखा हुआ है फ्रॉम राइट, यानी राइट मतलब क्या होता है दायां, राइट मतलब क्या होता है दायां, और लेफ्ट मतलब क्या होता है बायां। तो अगर कहीं पर भी आपका दे रखा हो कि भाई राइट साइड से, तो हम लोग इस साइड की बात करेंगे, अगर लेफ्ट साइड दे रखा होगा तो हम लोग इस साइड की बात करेंगे। आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। स्टार्टिंग में बहुत सारा कंफ्यूजन होता है इसी को लेकर, तो सबसे पहले एक बेसिक सी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब उसके बाद में जो अभी आपको एक पीपीटी दिख रही थी जिसमें रैंकिंग लिखी हुई थी ये सभी नंबर्स की, ये किस साइड से है? लेफ्ट साइड से है। साफ साफ ऊपर दिख रहा है कि ये जो भी लिखा हुआ है रैंकिंग हमने लेफ्ट साइड से लिख रखी है। अगर हम लोग यहाँ पर रैंकिंग राइट साइड से लिखना स्टार्ट करें, राइट साइड से अगर हम लोग रैंकिंग लिखना स्टार्ट करेंगे तो क्या होगा वो चीज़ आप देख लीजिए। तो आपका जेड जो है वो एक नंबर पर आएगा, ये दो नंबर पर होगा, ये तीन पर होगा, चार, वी पाँच पर होगा, छः, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह, बारह, तेरह, इस तरीके से। अभी कुछ लोगों के माइंड में ये आ रहा होगा कि अभी हमको लेफ्ट साइड से ही नहीं पता है, सीधी ए बी सी डी नहीं पता है, और ये बता रहे हैं कि भाई आप उल्टा इस तरीके से याद करो, तो कैसे करना है। देखिए आपको दोनों साइड से बिल्कुल भी नहीं याद करनी है, आपको दोनों साइड से नहीं याद करनी है, आपको सिर्फ लेफ्ट साइड से रैंकिंग याद कर लीजिए कि लेफ्ट साइड से हमारा जो क्यू लेटर है वो सत्रह नंबर पर है, एस लेटर है वो कितने नंबर पर है, जेड लेटर कितने नंबर पर है। बस आप इसको लेफ्ट साइड से याद कर लीजिए और उसके बाद आपको फंडा बताते हैं कैसे आप राइट से निकालोगे। लेफ्ट याद है आप राइट निकाल सकते हो, है ना मजेदार ट्रिक। और वो ट्रिक क्या है उसको आप पहले देख लीजिए, ठीक है। उससे पहले आप ये चीज समझ लीजिए कि टोटल हमारे पास छब्बीस लेटर होते हैं, ठीक है। एक से लेकर के तेरह तक की इसको बोलते हैं प्रथम अर्धांश। प्रथम अर्धांश भाई ये आधे लेटर हो गए ना, प्रथम अर्धांश मतलब आधे, इसको बोलते हैं प्रथम अर्धांश। और ये जो आपके चौदह से लेकर के छब्बीस तक लेटर हैं इनको बोलते हैं द्वितीय अर्धांश, ठीक है। छोटी सी एक छोटा सा टर्म है, इसको याद रखना है। आगे आने वाले क्वेश्चंस में हम लोग इस चीज को देखेंगे कि ये स्टार्टिंग में जो ऊपर लिखे हुए हैं ये प्रथम अर्धांश है, और ये जो नीचे लिखे हुए हैं चौदह से लेकर के छब्बीस तक ये कौन से हैं, ये आपके द्वितीय अर्धांश हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या बात कर रहे थे, हम लोग बात कर रहे थे कि किसी भी नंबर की रैंकिंग हम लोग लेफ्ट से तो लिख सकते हैं इजोटी की हेल्प से। अगर हमको दे दिया जाए कि भाई राइट से इसकी रैंकिंग बताइए तो हम लोग क्या करेंगे।
चलिए देखते हैं भाई, अगर हम नंबर लेते हैं यहाँ पर क्यू, लेटर लेते हैं क्यू, इसकी रैंकिंग आप लोगों को पता है सत्रह, रैंकिंग आपको पता है सत्रह फ्रॉम लेफ्ट, फ्रॉम लेफ्ट। ये जो इजोटी ट्रिक है वो आपकी लेफ्ट से निकालने में हेल्प करती है, लेकिन अगर आपको राइट से निकालने को दे दिया जाए, क्वेश्चन सीधा सीधा आ सकता है कि भाई बताइए क्यू की जो रैंकिंग है वो फ्रॉम लेफ्ट क्या होगी, लेफ्ट साइड से जो है क्यू कितने स्थान पर होगा, तो आपका आंसर होगा सत्रह पर होगा। लेकिन अगर बोल दिया जाएगा क्यू जो है वो राइट साइड से कि, कितने प्लेस पर होगा, क्यू जो है वो राइट साइड से किस प्लेस पर होगा, तो आपको क्या करना है, ट्रिक आपको याद रखनी है। ट्रिक आपको या, क्या याद रखनी है, टोटल हमारे पास लेटर कितने होते हैं, छब्बीस। छब्बीस is the total letter of alphabet. English alphabet में जो टोटल लेटर छब्बीस होते हैं, इसमें आपको सिंपली वन ऐड कर देना है, हमारे पास हो जाएगा सत्ताईस। ये ट्रिक है और इस वन को ऐड करने का जो रीजन है वो आपको रैंकिंग चैप्टर में बहुत ही अच्छी तरीके से समझने को मिलेगा। अभी आप थोड़ी देर के लिए समझ लीजिए कि ये एक ट्रिक है। हम लोग क्या करते हैं, टोटल हमारे पास लेटर छब्बीस है, उसमें एक जोड़ लेंगे सत्ताईस हो जाएगा। सत्ताईस माइनस गिवन हुए गिवन पोजीशन, सत्ताईस माइनस गिवन पोजीशन। भाई क्यू की जो क्यू जो है वो लेफ्ट से सत्रह है, क्यू जो है वो लेफ्ट से कितना है सत्रह है, तो राइट से कितना आएगा भाई, सत्ताईस में से गिवन पोजीशन कितनी है सत्रह, तो हम इसमें से घटा देंगे, ये हमारा आंसर हो गया फ्रॉम राइट। एक चीज आपको बस यहां पर याद रखनी है, क्या याद रखना है, देखिए आपके लेटर की कोई भी रैंकिंग दी जा सकती है, राइट से दी जा सकती है, लेफ्ट से निकालने को दे दिया जाएगा। ये जो हमने आपको ट्रिक बताई है सत्ताईस माइनस गिवन पोजीशन, अगर राइट की दे रखी होगी तो हम लेफ्ट की निकल कर आएगी, अगर लेफ्ट की दे रखी होगी तो राइट की निकल कर आएगी। समझिएगा, देखिए यहां पर क्यू, क्यू की बात हो रही है, तो क्यू आप देख सकते हो ये भाई दसवें नंबर पर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, लेफ्ट साइड से सत्रह नंबर पर आ रहा है, और यहां पर ये आपका हो गया राइट साइड, ये आपका हो गया राइट साइड, तो ये राइट साइड से आपका दसवें नंबर पर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो ये जो क्यू है वो आपका दसवें नंबर पर आ रहा है, ठीक है। उसको हमने ट्रिक से निकालकर आपको, आप लोगों को बताया कि भाई ट्रिक क्या होती है, सत्ताईस माइनस गिवन पोजीशन। अब वो पोजीशन राइट साइड से भी हो सकती है और लेफ्ट साइड से भी हो सकती है। अगर राइट की गिवन है सत्ताईस में से घटा देंगे तो लेफ्ट की आ जाएगी, अगर लेफ्ट की गिवन है सत्ताईस में से घटा देंगे तो राइट की आ जाएगी। तो अभी आप लोगों को थोड़े से क्वेश्चंस करने हैं, जो है आप लोग भी इसकी हमारे साथ में प्रैक्टिस करिए। सबसे पहले तो आपको इसको लिखना है लेफ्ट साइड से इसकी पोजीशन क्या होगी। इजोटी की हेल्प से आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर इसकी लेफ्ट साइड से रैंकिंग लिखनी है। सबसे पहले आपको लेफ्ट साइड से ये कितने नंबर पर होगा, होगा ये आपको लिखना है। तो ई होगा पांच पर, एफ होगा सिक्स, एच होगा आपका एट पर, आई होगा नाइन पर और एस होगा, एस के बाद देखिए टी आता है, टी होता है ट्वेंटी, तो एस आपका हो जाएगा नाइनटी, टी आपका हो गया ट्वेंटी, ठीक है। एम आपका होता है थर्टीन, एम क्या होता है थर्टीन। भाई इजोटी की हेल्प से आप करोगे तो बहुत ही चीजें, चीजें जो है इजी हो जाएंगी। जे होता है, देखिए जे दस पे आता है, आई जे के एल एम तेरह पर हो गया। ऐसे आपको पढ़ना है, पूरा अल्फाबेट नहीं पढ़ना है, बस आपको ई जे ओ टी वाई इतना याद रखना है। भाई वाई जो है वो पच्चीस पर आएगा, क्यू सत्रह होगा, ओ पंद्रह हो गया, इसके बाद ये सोलह हो गया। ये तो हमने पोजीशन लिखी है कहां से, फ्रॉम लेफ्ट, ये जो है वो लेफ्ट से पोजीशन लिखी है। अगर आपको राइट से पोजीशन निकालनी होगी, राइट से पोजीशन यानी कि दाहिने से पोजीशन दे दिया जाएगा कि भाई अंग्रेजी वर्णमाला में ई की जो पोजीशन है वो दाएं से कितनी है, ई की जो पोजीशन है वो दाएं से कितनी है, तो आपको क्या करना है, सत्ताईस में से घटा के लिखना है, सत्ताईस माइनस पाँच, ये आपका हो जाएगा सत्ताईस माइनस छः, सत्ताईस माइनस आठ। भाई सत्ताईस माइनस गिवन पोजीशन आपको करनी है, सत्ताईस माइनस नौ, ये आपका हो गया सत्ताईस माइनस उन्नीस, ये आपका हो गया सत्ताईस माइनस बीस, सत्ताईस माइनस बीस क्या हो जाएगा आंसर बाईस, यहां पर आपका कितना हो गया इक्कीस, सत्ताईस माइनस आठ ये आपका कितना हो गया उन्नीस, यहां पर आप देखोगे पोजीशन कितनी हो जाएगी अठारह। तो देखिए यहां पर आपका जो इसकी पोजीशन है वो कितनी हो जाएगी सत्ताईस माइनस उन्नीस, ये आपका कितना हो गया नौ आठ सत्रह यानी आठ, आठ हो गया, ये आपका कितना हो गया सात। अब यहां पर हमको करना होगा सत्ताईस माइनस तेरह, ये जो पोजीशन है ये आपकी लेफ्ट से दे रखी है और हमको यहाँ पर राइट से पोजीशन निकालनी है, राइट से। तो 27 में से आपको गिवन पोजीशन घटानी होती है, 27 में से घटा देंगे 13, यहाँ पर 27 में से घटा देंगे 15, यहाँ पर 27 में से घटा देंगे 16 और लास्ट में आपका 27 में से घटा देंगे 17, ठीक है। ये कितना आपका हो जाएगा 14, यहाँ से कितना हो जाएगा 12, यहाँ से आपका कितना हो जाएगा ग्यारह और ये आपका हो गया 10, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे ओ पी क्यू एम, इनकी सारी की सारी जो पोजीशन है वो राइट साइड से भी आ चुकी है और लेफ्ट साइड से भी आ चुकी है। कुछ लोगों के माइंड में ये आ रहा होगा कि भाई एक ही फार्मूला से इधर से भी निकाल सकते हैं उधर से भी निकाल सकते हैं, ये कैसे हो सकता है? तो उसके लिए भी आप यहाँ पर इसको क्रॉस चेक कर सकते हो। कहने का मतलब समझिए, हम यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई अगर राइट से पोजीशन दे रखी होगी तो हम लोग लेफ्ट से पोजीशन निकाल सकते हैं, अगर लेफ्ट से पोजीशन दे रखी होगी तो हम लोग राइट से निकाल सकते हैं। कैसे? एक नंबर, एक लेटर लेते हैं, ये आपका एच लिखा हुआ है, एच जो है वो लेफ्ट से आठवां है और राइट से कितना है उन्नीस, तो एच की जो पोजीशन है वो राइट साइड से उन्नीस है, एच की जो पोजीशन है वो राइट साइड से उन्नीस है, राइट साइड से। आपको बताना है इस एच की जो है वो लेफ्ट साइड से पोजीशन क्या होगी।
अभी क्वेश्चन उल्टा हो चुका है, हमारे पास साफ साफ आंसर लिखा हुआ है, लेकिन हम लोग जो है जो अपने आपको ट्रिक बताई उस ट्रिक की हेल्प से यहाँ पर निकालेंगे। ट्रिक हमने आपको बताया था कि भाई 27 में से गिवन पोजीशन को घटाना होता है। गिवन पोजीशन है 19, तो 27 में से आप 19 को घटाओगे तो यहाँ पर आप देखोगे 9 8 17 यानी 8 आ गया। लेफ्ट से पोजीशन आपकी कितनी हो गई 8। आप यहाँ पर इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हो, लेफ्ट से जो पोजीशन है वो आपकी 8 ही आ रही है। कहने का मतलब है किसी भी लेटर की अगर आपको लेफ्ट साइड से पोजीशन पता है तो आप उसकी राइट साइड से पोजीशन निकाल सकते हो। इस चीज को हम लोग रैंकिंग में बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ेंगे कि भाई अगर किसी भी बंदे की आप लोग राइट साइड से पोजीशन जानते हो तो उसकी लेफ्ट साइड से पोजीशन आसानी से निकाल सकते हो, जब हमको टोटल टर्म्स पता होंगे तब, यानी कि टोटल टोटल जो है हमारे पास पर्सन्स पता होंगे तब हम इस चीज़ को निकाल सकते हैं। ठीक है, आई होप आप लोगों ने इस चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से समझा होगा। तो यहाँ पर हम लोगों ने आज सिर्फ इतना डिस्कस किया है कि भाई Alphabetical Series में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है हमको रैंकिंग याद करना, भाई पोजीशन याद करना हर एक लेटर की, और वो चाहे पोजीशन राइट साइड से हो चाहे वो लेफ्ट साइड से हो, वो आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर हमने आपको छोटी सी ट्रिक बताई कि आप इजोटी की हेल्प से जो है अपने आ, कुछ लेटर्स को याद कर सकते हो। बाकी ये चैप्टर थोड़ा लंबा चलने वाला है तो उसमें जितने आप क्वेश्चंस करोगे, बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोग करने वाले हैं, तो उसमें बार बार आपको पोजीशन का यूज देखने को मिलेगा, तो प्रैक्टिस से वो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अभी आप ज़्यादा टेंशन मत लीजिए कि हमको ये नहीं याद है कि भाई ओ कितने नंबर पर है, क्यू कितने नंबर पर है, एस कितने नंबर पर है। कोई बात नहीं, जब आप 40-50 क्वेश्चंस कर लेंगे तब आपको ये चीज़ें एकदम क्लियर हो जाएंगी और ये रैंकिंग जो है वो आपकी बिल्कुल रट जाएगी। तो हम लोगों ने केवल इतना अभी तक सीखा है कि भाई किसी भी लेटर की पोजीशन अगर लेफ्ट साइड से हम लोगों को पता है, जो कि हमको याद करनी ही करनी है, तो हम लोग राइट साइड से निकाल सकते हैं। राइट साइड से हमको याद करने की आवश्यकता नहीं है, जरूरी है कि हम लोग याद करें लेफ्ट साइड से। ठीक है, तो इस आज के सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं कल, तब तक के लिए tata bye bye, take care, have a nice day, see you soon in the next video.